ये कूलर फैन जो देख रहे हो ये अभी हर घर में चल रहा है। मतलब इसका जो ये कोर होता है देख सकते हो, ये कोर खुला हुआ है और इसका कॉइल वगैरह कटिंग कर दिया है। कैसे इसका वाइंडिंग किया जाएगा कम से कम समय में और क्या डाटा रहने वाला है जो कि काफ़ी समय तक चलते रहेगा, जलेगा नहीं जल्दी और स्पीड थोड़ा सा कंपनी से भी हैवी रहेगा। तो क्या डाटा होने वाला है ये देख सकते हो गाइज। ये पहले रनिंग का कॉइल इसमें भरे हुए हैं, इसी तरह से यहाँ पर भी रनिंग भरना होता है। कैसे कैसे भरा जाता है, क्या सिस्टम है, वो भी अभी जानने वाले हैं। तो गाइज यहाँ देख सकते हो ये कॉइल बनाए है, एक दो तीन चार कॉइल बना है। ये रनिंग के लिए चार कॉइल है। इसका क्या साइज है, इसमें क्या टर्न है और ये कितना नंबर वायर है, सारा चीज़ अभी बताने वाले हैं। और ये देख सकते हो ये स्टार्टिंग है, मतलब चार यहाँ पर रनिंग है टोटल और चार स्टार्टिंग है, टोटल आठ कॉइल्स लगेंगे इसको फाइनली वाइंडिंग करने के लिए। तो गाइज क्या सिस्टम है पहले कुछ डटा बता देते हैं। इसमें जो भरेंगे पहले एक चार और एक छः पर भरेंगे। जैसे कि ये देख सकते हो गाइज ये चौबीस स्लॉट का घर है टोटल। और इसको जो भरेंगे पहले ये रनिंग कर लेते हैं और इधर का स्टार्टिंग कर लेते हैं। रनिंग में जो देने वाले एक चार और एक छः रहेगा। इसमें जो टर्न रहेगा एक चार पर, तो एक चार पर जो टर्न देने वाले हैं एक सौ साठ टर्न रहेगा और एक छः पर जो टर्न देंगे इसका डबल रहेगा, मतलब एक सौ साठ दूना तीन सौ बीस रहेगा। और इधर स्टार्टिंग भी रहेगा एक चार पर और एक छः पर। एक चार पर इधर डेढ़ सौ टर्न रहेगा स्टार्टिंग और इसका जो रहेगा एक छः पर इसका डबल रहेगा फिर तीन सौ। और इसका वायर गेज जो होगा standard wire gauge S W G से लिखते हैं, ये इकतीस नंबर से बनाएंगे। और ये जो कॉइल रहेगा ये कॉइल एल्युमिनियम रहेगा, आप चाहो तो कॉपर से भी बना सकते हो, ये एल्युमिनियम लिख दिए। और इसका जो गेज रहेगा स्टैंडर्ड वायर गेज ये भी रहेगा इकतीस नंबर ही, ये भी रहेगा एल्युमिनियम ही। तो कुल मिला के ये डाटा है अभी जो कि परफेक्ट डाटा है कूलर फैन के लिए। यही डाटा पर यहाँ पर वाइंडिंग करने वाले हैं फाइनली। और गाइज इसमें एक बात होती है, रनिंग का जो हम साइज उठाए, मतलब इसका तो कुछ ना कुछ साइज होगा ये पूरे गोल का, मतलब कितना पे ये कॉइल बनाएंगे गोल, तो इसका भी साइज होता है। यहाँ लिख देते हैं साइज, कॉइल साइज जो रहने वाला है यहाँ पर रनिंग रहेगा इक्कीस इंची, इक्कीस इंच पर बनाएंगे। और स्टार्टिंग जो इस, इसका स्टार्टिंग का जो साइज रहने वाला है ये रहेगा बीस पॉइंट पाँच इंची, मतलब आधा इंची का यहाँ पर डिफरेंट रहेगा। तो फाइनली अभी गाइज मात्र चार से पाँच मिनट में इसका टोटल कनेक्शन और टोटल वाइंडिंग कैसे करेंगे यह बताने वाले। इससे पहले गाइज इससे पहले गाइज इसमें कॉइल्स कितना लगता है यह हम दिखाने वाले हैं। तो फाइनली गाइज फाइनली गाइज ये देख सकते हो अभी जीरो है। कॉइल्स का वेट भी कर लेते हैं, रनिंग में कितना कॉइल लगेगा और स्टार्टिंग में ये देख सकते हो रनिंग में सत्तर ग्राम लगा है और स्टार्टिंग भी देख लेते हैं कितना ग्राम लग रहा है, ये अड़सठ ग्राम, मतलब दो तीन ग्राम मात्र कम है स्टार्टिंग में। तो कुल मिला के यहाँ जो हो रहा है रनिंग का कॉइल्स वेट यहाँ पर कितना आ रहा है सत्तर ग्राम और स्टार्टिंग का वेट आ रहा है यहाँ पर अड़सठ ग्राम। तो मिला जुला के सात छः तेरह एक सौ चालीस ग्राम टोटल वायर यहाँ पर लग रहा है। कुल मिला के कितना खर्चा आ जाता है इसको वाइंडिंग करने में यह भी हम लास्ट लास्ट में बताने वाले हैं। तो अभी पहले वाइंडिंग का क्या सिस्टम है यह देख लेते हैं। फाइनल गाइज इसमें जो पेपर लगाए हैं सात नंबर का फिल्म पेपर है और ये लोग भी कटिंग कर लिए हैं जो कि देख सकते हो। लोग का हमें जरूरी पड़ेगा, हर घर में यहाँ पर लोग लगाना होगा।
सो गाइज यहाँ पर अब स्टार्ट करते हैं। पहले रनिंग वाइंडिंग यहाँ पर करेंगे। तो कोई भी एक कॉइल उठा सकते हैं, शुरू का या लास्ट का, जिसमें कि फर्स्ट लूप होना चाहिए उसको ही हमें उठाना होगा। जैसा कि यहाँ देख सकते हो गाइज, ये मेरे हाथ में अभी फर्स्ट लूप है, इसलिए इस कॉइल को उठाए हैं। तो इसको डायरेक्टली कुछ नहीं करना है, सिंपल ये होता है गाइज। ये देख सकते हो यहाँ पर पहले एक चार पर, जैसे हम बताए थे डाटा, यहाँ एक चार पर डाल देते हैं इस तरह से, मतलब एक एक इसको मान लेते हैं कहीं से भी शुरू कर सकते हैं। एंड लूप इधर भी निकाल सकते हैं या पीछे साइड भी लूप निकाल सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ एक चार पर गाइज इस तरह से देख सकते हो हम डाल रहे हैं, डाल दिए। दो घर यहाँ बीच में छूटा है, अब गिनती कर सकते हो एक दो तीन चार, मतलब एक चार पर यहाँ कॉइल घर में चले गया है। तो फाइनली अब क्या करते हैं, एक चार पर यहाँ एक सौ साठ टन हो गया है, जैसा कि हम डाटा में बताए हुए थे। तो यहाँ पर अब लॉक लगेगा, तो लॉक जो पेपर कटिंग किए हुए थे यहाँ लॉक इस तरह से डाल देंगे, जो कि देख सकते हो काफ़ी आसानी से यहाँ पर लॉक चले जाता है। इसमें फिर एक बार स्टार्टिंग वायर जाएगा, कैसे जाएगा वो भी हम बताने वाले हैं। पहले तो रनिंग पूरा कर लेते हैं, उसके बाद बताएंगे। अब क्या करना है, ये जो गिट्ठा मारे हुए थे वायर में इसको खोल लिए हैं, और ये मेरा फर्स्ट लूप जो इधर निकला है इसको इस तरह से मोड़ कर चिन्ह कर लेते हैं, मतलब यही मेरा फर्स्ट लूप है, देख सकते हो इस तरह से मोड़ दिए हैं। अब एक छो पर डालना है इसी कॉइल को मोड़ कर। तो अब कैसे मोड़ेंगे गाइज, मोड़ना काफ़ी सिंपल है, ये देख सकते हो इस तरह से मोड़ेंगे, ये काफ़ी आसानी से मोड़ा जाता है, ये देख सकते हो। ऐसे आप आपका मन है इधर से भी मोड़ सकते हो या इधर से भी मोड़ सकते हो। हम इधर से ही मोड़ दिए हैं। अब एक जो भरे हुए थे एक उसके ऊपर गए हैं, देख सकते हो। ये पहले शुरू किए थे, इसके एक ऊपर में भर दिए हैं, इधर भी अब एक ऊपर में भरेंगे, ये देख सकते हो। फाइनली यहाँ पर एक ऊपर भर कर एक बार वायर को खींच लेना है, मतलब जितना पर रखना है यहाँ रख दिए है। सो गाइज यहाँ एक बार मोड़ने के बाद अब देख सकते हो, काउंटिंग भी कर सकते हो, एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब अब जो डाले हैं एक छः पर गया, एक बार अभी गया है, लेकिन डबल करेंगे तभी यहाँ तीन सौ बीस टन पूरेगा। फिर क्या करेंगे, इसी को फिर मोड़कर एक छः पर यहाँ पर डालेंगे। देख सकते हो ये किस तरह से मोड़ते हैं, इस तरह से मोड़ लेना है। फाइनली मोड़ने के बाद इधर लाकर यहाँ अंदर डाल देना है, जो कि देख सकते हो काफ़ी आसानी से ये अंदर चले गया है। अब यहाँ पर लॉक डाल लेते हैं, फिर उधर का भी डालेंगे कॉइल्स को। ये देख सकते हो इधर का बिल्कुल हो गया परफेक्ट, चले गया अंदर। अब इधर भी चले आएगा, ये देख सकते हो काफ़ी आसानी से इसके अंदर आ जाता है, बिल्कुल ढीला ही रहता है ये। कोई भी आसानी से अगर सिर्फ इसमें कनेक्शन का खेल है, अगर कनेक्शन समझ जाते हो तो ये वाइंडिंग करना कोई बड़ी बात नहीं है। ये देख सकते हो काफ़ी आसानी से यहाँ एक चार पर सॉरी एक चार पर एक सौ साठ टन और एक छः पर तीन सौ बीस टन यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब गाइज यहाँ देख सकते हो, यहाँ अब है समझने वाली बात, ध्यान से समझना होगा तभी समझ पाओगे आप। अब चाहो तो इधर यहाँ पर वाइंडिंग कर सकते हो, फिर दूसरा कॉइल्स उठाकर आप चाहो तो यहाँ पर वाइंडिंग कर सकते हो, लेकिन किसी न किसी एक साइड में यहाँ पर करना ही होगा। तो गाइज हम पहले इधर का वाइंडिंग अभी करेंगे, इस कॉइल को ऊपर भेजेंगे और यहाँ पर अभी वाइंडिंग करेंगे। सो गाइज अब यहाँ पर दूसरा कॉइल इस तरह से उठाएंगे, जो यहाँ से अटैच जिस कॉइल में होता है उसी कॉइल को उठाना होता है। ये देख सकते हो इससे जो अटैच हुआ है पहले ये कॉइल है, फिर इससे दूसरा कॉइल अटैच है, तो ये दूसरा कॉइल अब उठा लिए हैं। अब जो यहाँ पर भरेंगे गाइज, यहाँ पर बिल्कुल समझने वाली बात है, यहीं पर कनेक्शन का खेल होता है। ये देख सकते हो जैसे यहाँ पर ये फर्स्ट लूप हो गया और ये दूसरा लूप है। अब इसको कैसे भरेंगे, ये लूप इधर रहने देंगे या ऐसे कर लेंगे। ऐसे करते हैं तो लूप इधर आ जाता है, ऐसे करते हैं तो लूप इधर रह जाता है। ऐसे ही अभी रहेगा बिल्कुल सही। काउंटिंग यहाँ से कर सकते हो, जितना भी इसमें खेल है कनेक्शन का एक तीन पर होता है। यहाँ देख सकते हो एक नंबर जहाँ से निकला ये एक हो गया, ये दो नंबर हो गया, अब ये हो गया तीन नंबर, मतलब एक से यहाँ पर तीन पे आया है तो बिल्कुल परफेक्ट है। तो यहाँ पर अब जो डालेंगे फिर एक चार पर डालेंगे और डालेंगे जो इसके नीचे एक घर छोड़ देंगे, ये जो भरे हैं पहले इसके नीचे एक घर छोड़ेंगे और उसके बाद इसमें डाल लेंगे एक घर छोड़कर। यहाँ देख सकते हो यहाँ पर एक घर छूटा है बीच में मात्र, इसमें डाल दिए। फिर बीच में अब दो घर छोड़कर यहाँ डाल देंगे। अब देख सकते हो एक दो तीन चार, एक चार पर यहाँ डाला गया है। फाइनली अब लॉक लगाएंगे क्योंकि रनिंग में एक चार पर एक ही बार देते हैं और एक छः पर दो बार देते हैं। तो इस तरह से अब यहाँ पर गिट्ठा फिर खोलेंगे, इसका कंप्लीट यहाँ खुल गया है। सेम प्रोसेस है जैसे पहले वाला डाले हुए थे, सेम वही प्रोसेस से फिर कॉइल को मोड़ेंगे इस तरह से, फिर एक ऊपर इधर और एक ऊपर इधर, दोनों साइड भरेंगे। अब ये भी एक छो पर यहाँ पर कंप्लीट भरा गया है। एक बार एक दो तीन चार पाँच छः, एक छो पर आया है। फिर इसी को एक बार मोड़ेंगे अभी इस तरह से, जैसे पहले मोड़े हुए थे सेम उसी तरह मोड़ कर यहाँ पर अब देख सकते हो गाइस काफ़ी आसानी से यहाँ अंदर चले गया है। पहले लॉक लगा लेते हैं, फिर दूसरा साइड भी डालेंगे। ये लॉक लग गया है। अब इधर भी यहाँ पर ये देख सकते हो गाइस काफ़ी आसानी से अंदर ये चले आया है, टोटल कंप्लीट। फाइनली अब यहाँ पर भी लॉक लगाएंगे। अब तीसरा कॉइल जो भरेंगे उसका भी कनेक्शन एक तीन पर ही करेंगे। यहाँ दूसरा कॉइल ये दो दो घर यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब तीसरा फिर इसको ऊपर भेजेंगे इस तरह से। ऊपर भेजने के बाद फिर इससे जो अटैच है जिसमें उसको फिर लेंगे इस तरह से ले लिया है, फिर देख सकते हो। अब गाइस देखो यहाँ कनेक्शन कैसे करना है, यहाँ से निकला है मतलब अब एक तीन पे फिर भेजना है। अगर ऐसे रहेगा तो एक दो दो ये होता है, एक ये हो गया, दो नंबर ये हो गया क्योंकि यहाँ आया है तो एक दो हो गया, इस तरह से नहीं भरेगा, ये ऐसे हो जाएगा। अब काउंटिंग करो एक दो तीन, मतलब एक तीन पे अभी आ रहा है तो बिल्कुल परफेक्ट है। फिर एक घर छोड़ देंगे ऊपर से देखते हुए, यहाँ एक घर बीच में छोड़ दिए, अब फिर बीच में दो घर छोड़ेंगे इस तरह से, फिर डाल देंगे। डालने के बाद फिर लॉक लगाएंगे, सेम ही प्रोसेस है। तो गाइस इन दोनों कॉइल को फिर भर लेते हैं एक तीन का कनेक्शन देखते हुए। फिर रनिंग कंप्लीट होने के बाद फिर क्या करेंगे, ऐसे स्टार्टिंग भरेंगे, ये भी जोड़ने वाले हैं। पहले इसको कंप्लीट भर लेते हैं। देख सकते हो चारों कॉइल्स यहाँ पर भरा गया है। अब इसमें स्टार्टिंग भरने वाले, इससे पहले गाइस आपको दिखा देते हैं एक तीन पर कनेक्शन जो हुआ बिल्कुल परफेक्ट हुआ है या नहीं हुआ। ये देख सकते हो फर्स्ट नंबर का था जो कि मोड़ कर रखे हैं और ये लास्ट नंबर का है जो कि अभी यहाँ पर अभी सीधा, अभी पहले हम दोनों को मोड़ लेते हैं। ये देख सकते हो इसको भी मोड़ दिए हैं, इसको भी मोड़ देते हैं ताकि आपको सही से दिखाई दे सके। अब यहाँ से देख सकते हो काउंटिंग करो गाइस, एक नंबर का ये लूप था, एक मतलब एक यही हो गया, दो तीन, मतलब एक तीन पर मेरा लूप भी निकला है, एक दो तीन, मतलब बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पर वाइंडिंग हुआ है। अगर ये कनेक्शन यहाँ न निकल कर यहाँ निकल जाता तो गलत हो जाता, या यहाँ न निकल कर यहाँ आ जाता तो भी गलत हो जाता, लेकिन यहाँ एक तीन पर है तो यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट कनेक्शन है। अब गाइज यहाँ बात यह आ जाती है, अगर सो गाइस, यहाँ अगर गलती वगैरह हो जाता है भरने में, एक तीन पर कनेक्शन नहीं होता है, तो उस केस में क्या करें, या आपको कनेक्शन समझ में नहीं आया है तो हम डिटेल्स में समझने के लिए जितना भी ये कनेक्शन हुआ है एक तीन पर सारा अभी हम पहले कटिंग कर लेते हैं। देख सकते हो ये कटिंग कर दिया, इसमें दो वायर हो गया। अब यहाँ पर हम कटिंग अगर करते हैं तो ये भी दो वायर इसमें भी हो गया। अब यहाँ अगर कटिंग करते हैं तो इसमें भी दो वायर हो गया और इसमें भी दो वायर हो गया। टोटल दो दो वायर सब में हुआ है। कुल मिला के यहाँ पर चार दूने आठ वायर है। तो हमें नहीं पता कौन एक नंबर है कौन दो नंबर है, कुछ पता नहीं है। ये लूप भी नहीं है, इसको हम सीधा कर लेते हैं, कोई भी यहाँ पर लूप नहीं है। तो बिल्कुल सिंपल है कनेक्शन करना। सभी में दो दो यहाँ पर लूप है, कोई भी एक लूप पहले हमें पकड़ लेना है, कोई भी, इसको भी पकड़ सकते हैं, इसको भी, इसको भी, किसी को भी। तो हम यहाँ इसको ही मान लेते हैं एक नंबर लूप, तो इसको पहले मोड़ लेते हैं, किसी को भी आप मान सकते हो। एक नंबर लूप अगर ये हो गया, अब यहाँ पर एक चीज़ समझना होगा, आप इधर से घुरोगे या इधर से घुरोगे, किसी एक साइड से घूरना होगा। अगर इधर से हम घूरेंगे तो ये दोनों ज्वाइंट हो जाएगा, एक दो तीन, ये दोनों हो जाएगा। अगर हम इधर से घूरेंगे तो ये ये हुआ एक दो तीन, ये दोनों ज्वाइंट हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, किसी एक साइड घूरना ही है तो घूम जाते हैं, मतलब जैसे यहाँ पर रनिंग में घूरेंगे वैसे स्टार्टिंग में भी घूमना होगा, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो हम क्या करते हैं, अभी एक नंबर ये मेरा लूप हो गया, अब यहाँ से काउंटिंग करेंगे इधर घूमते हुए एक दो तीन, मतलब ये दोनों ज्वाइंट हो जाएगा, तो इन दोनों को ज्वाइंट कर देते हैं। काफ़ी आसानी से गाइड इस तरह से कनेक्शन कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब ये ज्वाइंट हो गया, अब इसी में ये जो बच गया, अब यहाँ से फिर आगे बढ़ेंगे, ये हो गया फर्स्ट नंबर एक दो तीन, मतलब अब इन दोनों में ज्वाइंट होगा, तो इन दोनों में ज्वाइंट कर लेते हैं। ये देख सकते हो यहाँ ज्वाइंट हो गया, इससे अब इसमें लाइन आ गया, इसमें जो आया अब देख सकते हो यहाँ एक बचा है, अब ये एक नंबर हो गया मेरा। फिर आगे बढ़ेंगे इधर एक दो तीन, मतलब अब ये दोनों ज्वाइंट होगा, तो इन दोनों को फिर हम इस तरह से ज्वाइंट कर लेते हैं। अब गाइज यहाँ पर देख सकते हो ये जो अब बच गया है ये अब मेरा लूप बचा है। अब लूप जो बचा है एक तीन पर हुआ है, देख सकते हो ये एक नंबर का लूप है, एक दो तीन, यहाँ पर एक लूप है, मतलब दो लूप हो गया और एक तीन पर कनेक्शन हुआ। इस तरह से काफ़ी आसानी से आप कनेक्शन कर सकते हो। तो गाइज अब हम क्या करते हैं, आपको समझाने के लिए यहाँ पर काटना पड़ा है, सभी यहाँ ज्वाइंट को यहाँ स्क्रैच हटाकर इसका सही से ज्वाइंट कर लेते हैं। और यहाँ पर अभी टेप मारने वाले, पहले ज्वाइंट कर लेते हैं। ज्वाइंट जो करने का गाइस तरीका होता है, देख सकते हो कि किसी भी ये आई पत्ती वगैरह ब्लेड वगैरह से इस तरह से इसका स्क्रैच हटाना होता है, या तो आप मोचिस से जलाकर इसका स्क्रैच हटा सकते हो। काफ़ी आसानी से ये पत्ती से स्क्रैच हट जाता है, देख सकते हो। अब उजला उजला दिखाई देने लगा होगा। इस तरह से अब यहाँ पर ज्वाइंट कर लेंगे, जो कि कंप्लीट ज्वाइंट हो गया है। अब हम इसमें एक नंबर स्लिप डालकर टेप मारेंगे। पहले इधर टेप मार लेते हैं। टेप मारने का क्या तरीका होता है ये भी देख सकते हो गाइस। टेप मारना बहुत ही ज़रूरी होता है ताकि रनिंग और स्टार्टिंग आपस में शॉर्ट ना हो सके। तो गाइस इस तरह से टेप मारते हैं, ये देख सकते हो यहाँ पर मार दिए हैं। हर में दो दो बार इस तरह से टेप मारना होगा, या इसी तरह से सरा में टेप मारेंगे। इधर हो गया है, अब इसी तरह से इधर भी टेप मारना होगा, इधर भी टेप मारेंगे। एक नंबर लूप और तीन नंबर लूप कहाँ है ये।
ये गाइस जैसे पीछे मारे हुए थे ऐसे भी यहाँ मार रहे हैं, सरों में मार लेते हैं, फिर दिखाते हैं आगे। सो गाइस यहाँ पर कंप्लीट टेप मार दिए हैं और ये लूप और ये लूप, अब ये दोनों लूप बाद में बाहर निकलेगा, रनिंग के लिए दो वायर और स्टार्टिंग के लिए दो वायर बाद में निकलेगा। अभी जो स्टार्टिंग यहाँ पर भरने वाले हैं, स्टार्टिंग देख सकते हो अब कहाँ पर भराएगा, इन दोनों लूप के बीच में ये आता है, इन दोनों लूप के बीच में ये आता है, तो इसी जगह से हम भरना शुरू करेंगे। कहीं से भी भर सकते हैं, लेकिन यहाँ से जब भरते हैं लूप निकालने में काफ़ी आसानी होता है, एक जगह से ही लूप निकल जाता है। अब जो भरेंगे यहाँ देख सकते हो, जिसमें एक बार गया था ये है और इधर जिसमें एक बार गया था ये है, तो इन दोनों पेपर को इस तरह से बैठाना होता है। काफ़ी यहाँ पर इस तरह से एक बैठ गया है, इसी में पहले अब स्टार्टिंग एक फेरे जाएंगे। तो गाइस फिर फर्स्ट नंबर का कॉइल स्टार्टिंग इस तरह से उठा लेना है और ये फर्स्ट लूप जो रहेगा, ये फर्स्ट लूप इस वायर का मेरे साइड रहेगा और इसको अभी हम अंदर डालने वाले हैं। उसी में जिसमें एक बार गया था एक एक बार आ, ये रनिंग, उसी में यहाँ पर स्टार्टिंग एक बार चले गया। अब काउंटिंग कर सकते हो एक दो तीन चार, मतलब एक चार पर यहाँ पर कितना देना है, डेढ़ सौ टन स्टार्टिंग, जो कि डेढ़ सौ टन यहाँ पर स्टार्टिंग चले गया है। फाइनली यहाँ पर लॉक लगा लेते हैं, देख सकते हो काफ़ी आसानी से इजीली चले जाता है गाइस, कोई दिक्कत नहीं होता। आप अगर खुद से करना चाहते हो तो कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला, सिर्फ आपको कनेक्शन समझना है, जो कि वो हम आपको बहुत ही डिटेल्स के साथ समझा दिए। अब ये मेरा फर्स्ट लुक फिर हो गया स्टार्टिंग का, तो इसको अभी मोड़ कर इस तरह से रख लेते हैं ताकि बाद में पता चले ये स्टार्टिंग है। फिर सेम प्रोसेस है, क्या सेम प्रोसेस है, उसी तरह से मोड़ना है। अब एक इसके ऊपर एक इसके ऊपर फिर डाल देंगे, जैसे डालेंगे वो क्या हो जाएगा, एक छो पर आ जाएगा। वो भी अभी दिखाते हैं एक छो पर आता है या नहीं आता है। तो फाइनल यहाँ पर देख सकते हो गाइस, डालने के बाद इस तरह से खींच लिया है। अब एक दो तीन चार पाँच छः, एक छो पर आ गया है। एक छो पर तीन सौ टन देना है, अभी डेढ़ सौ टन हो गया। इसको फिर दोबारा इस तरह से मोड़ेंगे, मोड़ने के बाद फाइनली फिर यहाँ पर इसके अंदर डाल देंगे, जो कि देख सकते हो काफ़ी आसानी से यहाँ पर चले गया है। फिर इधर भी अब डालेंगे, काफ़ी यहाँ पर घर खाली रहता है जो कि इजली चले जाता है, देख सकते हो। डालने के बाद भी बहुत यहाँ पर खाली ही रह जाता है। तो ये चले गया है और सेप वगैरह इस तरह से दे देना है, बिल्कुल परफेक्ट है। अब फिर दो नंबर का कॉइल उठाएंगे, जैसे रनिंग रनिंग भरने में इसको ऊपर भेजे थे, फिर ऊपर ऐसे भेजेंगे आगे साइड ऊपर, फिर अब यहाँ पर भरेंगे। ये जिसमें एक बार गया था ये है और इसमें एक बार गया था ये है, पता चल जाता है फाइनली किसमें एक बार गया है और किसमें दो बार गया है। फिर अब दो नंबर का कॉइल उठा लेना है। अब यहाँ समझने वाली बात है वही सेम, ये देख सकते हो फर्स्ट लूप जो निकला है ऊपर से निकला, मतलब एक दो तीन। यहाँ जब इस तरह से जाएगा तो बिल्कुल परफेक्ट है, अगर ऐसे कर देंगे तो एक दो तीन चार, ये बिल्कुल गलत है, तो इस तरह से जाएगा। फिर इस तरह से इसके अंदर डालना है। हर प्रोसेस यहाँ पर रनिंग वाली है, जैसे रनिंग में भरे हुए थे सेम वही प्रोसेस है। कहाँ भरना है वो आपको पता चल ही गया होगा, कहाँ कहाँ मतलब स्टार्टिंग को डाला जाता है। तो यहाँ पर भी एक बार डालने के बाद फाइनली लॉक को लगाना होगा, उसके बाद फिर एक छोर पर अभी इसको मोड़ कर डालेंगे। पहले हम खोल लेते हैं, ये गिट्ठा जो दिए हुए थे ये फाइनली खुल चुका है। अब फिर इसको मोड़ेंगे, फिर एक छोर पर भेजेंगे।
एक ऊपर में इधर और एक ऊपर इधर भेजेंगे, वो एक छोपर ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाता है। ये देख सकते हो यहाँ पर भरा गया है। अब काउंटिंग कर सकते हो, एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरह से एक छोपर गया है। फिर इसको एक बार मोड़ेंगे, फिर एक छोपर डालेंगे, क्योंकि दो बार हमें डालना है एक छोर पर। तो इधर कंप्लीट चले गया है, लॉक लगा लेते हैं। फाइनली लॉक लग चुका है। अब क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा पहले दाब लेते हैं। तो फाइनली अब गाइस देख सकते हो इधर का भी यहाँ पर अंदर चले गया है। यहाँ पर भी अभी लॉक डालेंगे। लॉक डालने के बाद फिर तीसरा कॉल उठाएंगे, उसमें भी एक तीन समझना होगा। अब फिर इसको ऊपर भेज दिए। अब फिर यहाँ पता चल रहा है हमें इसमें एक बार गया है और इसमें एक बार गया। पेपर को दाब दिए हैं, फिर तीसरा कॉल उठाए हैं। अब कनेक्शन समझ सकते हो गाइस। अब अगर ऐसे इसको डालेंगे तो ये लूप यहाँ निकला, एक दो दो होता है, तीन नहीं हो रहा है, तो बिल्कुल गलत है। इसको इस तरह से करेंगे, उल्टाएंगे, अब काउंटिंग कर सकते हो, एक दो तीन, ये बिल्कुल सही है। इसी तरह से फिर जाएगा, इसके अंदर जाएगा। सेम प्रोसेस है गाइज। वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, कहीं आप बोर ना हो जाए इसलिए गाइज पहले हम यहाँ पर चारों कॉइल इसी तरह से भर लेते हैं, उसके बाद फिर आपको आगे दिखाते हैं इसका कैसे कनेक्शन फिर आगे होगा। सो गाइज यहाँ पर कंप्लीट देख सकते हो, स्टार्टिंग का यहाँ पर भरा गया है। अब कनेक्शन की बात है, वो भी दिखा देते हैं, एक तीन पर आया है या नहीं आया है। तो फाइनली गाइज एक लूप तो ये देख सकते हो, फर्स्ट लूप जो ये था मेरा मोड़ कर रखे हुए थे ये था। अब काउंटिंग कर सकते हो, एक दो तीन, ये है मेरा सेकेंड लूप स्टार्टिंग का। तो मतलब एक तीन पे यहाँ मेरा लूप निकल गया है, मतलब ये बिल्कुल परफेक्ट वाइंडिंग हुआ है। अब कुछ यहाँ पर ज़्यादा कम नहीं है, सिर्फ सारा ये जो लूप सब था इसको एडजस्ट सही से कर लेंगे ताकि देखने में अच्छा लगे। ये हो गया। अब लूप के साइड हमें अभी कुछ नहीं करना, पहले इसको उल्टा लेते हैं, इधर से भी इस तरह से फिनिशिंग वगैरह दे देते हैं ताकि रोटर इसके अंदर काफ़ी आसानी से चले जाए, साइज बनाना होता है। उसके बाद यहाँ पर बांधने का भी झमेला नहीं होता, आप चाहो तो बांध सकते हो, बांधने से थोड़ा और अच्छा हो जाता है, लेकिन जल्दी कम करने में यही एक सुविधा बिल्कुल परफेक्ट लगा है, जो कि कम समय में यहाँ पर ये देख सकते हो टेप मार दिए हैं इस तरह से, यहाँ पर बांधने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब इसको यहाँ पर मोड़ देंगे इस तरह से। अभी गाइस दो ही चीज़ इसमें देखा जाता है, एक तो कम टाइम में बनना चाहिए और फिनिशिंग होना चाहिए। सबसे मेन होता है फिनिशिंग और लाइफ टाइम। यहाँ समय को देखते हुए यहाँ पर फिनिशिंग भी देख सकते हो, काफ़ी सॉलिड लग रहा है देखने में। और इसका लाइफ टाइम तो डाटा आपको बता ही दिया है, वही डाटा यूज करना है बस। ये बिल्कुल परफेक्ट चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला। दो लूप यहाँ हो गया और एक लूप यहाँ हो गया, तीन लूप और ये सॉरी यहाँ पर चार लूप हो गया है। अब इधर भी बिल्कुल परफेक्ट है। अब यहाँ हमें क्या करना है, सबसे पहले इन चारों वायर को पहले स्क्रैच हटाना है। जो चीज़ से हटाना चाहो, ब्लेड वगैरह या मोचिस से जलाकर, तो हम स्क्रैच इसका हटा लेते हैं पहले। सो गाइज फाइनली इसको ब्लेड वगैरह से छीलकर स्क्रैच हटा दिए हैं। उसके बाद चारों वायर में एक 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 नंबर स्लिप इस तरह से डालेंगे। देख सकते हो काफ़ी छोटा छोटा दिया है क्योंकि वायर छोटा हो गया है, और जो वायर बड़ा है उसमें थोड़ा सा बड़ा एक नंबर स्लिप डाल रहे हैं।
फाइनली गाइस एक नंबर स्लिप डालने के बाद यहाँ देख सकते हो लाल वायर और काला वायर लिए हैं लूप निकालने के लिए, जो कि इसमें दो लाल होगा और दो काला वायर होगा, टोटल चार लूप है। ये बाहर वाला जो है छोटा छोटा जो वायर है ये रनिंग का हो गया। रनिंग में हम लाल से यहाँ पर कनेक्ट करते हैं लूप का, क्योंकि गाइज हर मिस्त्री को पता होता है लाल वायर जितना भी होता है वो रनिंग ही ज़्यादातर होता है, तो इसलिए गाइज रनिंग में लाल वायर देना बहुत ही ज़रूरी होता है। किसी का काम कोई भी खुद कर सकता है इस तरह से। अगर यहाँ पर हम स्टार्टिंग दे देंगे, हो सकता है कभी ख़राब हुआ, कोई मैकेनिक अगर जाएगा वहाँ ठीक करने तो गलती से स्टार्टिंग में ही लाइन दे देगा, उस केस में कॉइल जल सकता है। इसलिए रनिंग में लाल वायर ही देना बहुत ज़रूरी होता है और स्टार्टिंग में काला वायर। ये देख सकते हो इस तरह से ज्वाइंट किया जाता है, जो कि कभी मिस नहीं करेगा, बिल्कुल परफेक्ट ज्वाइंट है ये। सो गाइज कंप्लीट यहाँ पर लूप देख सकते हो, स्टार्टिंग में दो कला और रनिंग में दो लाल यहाँ पर हो गया है। अब यहाँ पर टेप नहीं मारेंगे, यहाँ कवर करने के लिए स्लिप आता है, जो कि ये तीन नंबर स्लिप है, इसको अंदर डाल देंगे। वहाँ पर मतलब ज्वाइंट जो हुआ है वहाँ टेप मारने की ज़रूरत नहीं होगा। ये गाइस देख सकते हो यहाँ पर अब ज्वाइंट की कोई ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट लूप निकाल देंगे। इसी तरह तीनों में लगा लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर चारों लूप में देख सकते हो अब यहाँ पर स्लिप वगैरह लग गया है। अब एक जगह चारों लूप निकालने का फायदा देख सकते हो गाइस, एक ही जगह इस तरह से मोड़ लेंगे और चारों लूप एक ही जगह से इस तरह से निकल आएगा। अगर दो लूप यहाँ रहता, दो लूप यहाँ रहता तो फिर थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, लेकिन कंपनी वही करता है, दो जगह लूप निकलता है। तो गाइज थोड़ा जल्दी में कम हो सके उसके लिए देख सकते हो इधर भी हम धागा नहीं मार रहे हैं, ये बेल्ट का यूज कर रहे हैं। काफ़ी आसानी से ये टाइट हो जाएगा। अभी ये देख सकते हो टाइट हो गया है। कम से कम एक बेल्ट और यहाँ पर मारेंगे, जो कि दो बेल्ट पर यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। ये हो गया है परफेक्ट, इसको कटिंग कर लेते हैं यहाँ से। तो गाइज बेल्ट मारने के बाद फिर अब यहाँ पर जैसे पीछे टेप मारे हुए थे बिल्कुल वैसे टेप मार लेंगे। अभी आपको टेप मारने का फ़ायदा भी बताते हैं, टेप मारने का क्या फ़ायदा होता है, जो कि कंपनी नहीं करता है। हम यहाँ खुद टेप मारते हैं, इसका क्या फ़ायदा होता है हमें खुद पता है, जो कि गाइज अभी हम आपको बताने वाले हैं। टेप पहले यहाँ टेप मार लेते हैं, ये देख सकते हो काफ़ी ये सबसे पहले तो फिनिशिंग थोड़ा सा सॉलिड लगता है देखने में, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। कोई भी देखेगा कहेगा हाँ वाइंडिंग हुआ है मोटर का। अब गाइज इसका फ़ायदा समझ सकते हो, ये जो बॉडी होता है इसके अंदर बॉडी कॉइल जो कंपनी बनाती है वो इधर का बॉडी में और इधर का बॉडी में कॉइल टच हो जाता है, मतलब हंड्रेड परसेंट टच नहीं होता है, किसी किसी केस में टच हो जाता है एट्टी परसेंट फोर्टी परसेंट इस तरह से। तो गाइस जब कॉइल जल जाता है तो कॉइल यहाँ बॉडी में सट जाता है। बॉडी में सटने के बाद जब इसमें लाइन दिया ही रहता है, कोई अगर इसको उतारता है या खोलता है या छूता है तो उसको करंट मार लेता है। लेकिन यहाँ पर वैसा बिल्कुल नहीं होगा। टेप मारने के बाद जब यहाँ पर बॉडी फिट होगा, बॉडी में टेप सटेगा, यहाँ पर कॉइल सटने का कोई चांस ही नहीं है। अगर कभी कॉइल जल भी जाता है तो बॉडी जल्दी नहीं आएगा और करंट नहीं मारेगा, इसलिए यहाँ पर टेप मारते हैं। आप चाहो तो गाइस धागा से बांधो, कोई दिक्कत नहीं है बांधने के बाद, लेकिन टेप जरूर मार दो। अगर कॉइल जलता है तो उस केस में करंट मारने की चांस घट जाती है। तो गाइस यहाँ पर कंप्लीट तो लूप निकल चुका है। अब चारों यहाँ पर वायर को छील लेते हैं, उसके बाद अभी चेक करना बाकी है, जो कि अभी वाइंडिंग ये सक्सेसफुल है या नहीं है। तो फाइनली अभी चेक भी करके दिखाएंगे।
सो गाइज अभी कॉइल चेक करने के लिए यहाँ पर ये सीरीज लैंप है जो कि देख सकते हो। अब यहाँ पर कॉइल चेक कर लेते हैं, एक लाल पर और दूसरा भी इधर लाल पर रखते हैं तो कॉइल बिल्कुल सही बता रहा है। अगर कॉइल वगैरह कहीं टूट जाता तो इस तरह से बल्ब ग्लो नहीं करता, क्योंकि एक वायर ये शुरू का है और ये लास्ट का है। अगर शुरू लास्ट बता रहा है लूप दोनों तो बिल्कुल सही है। अब कला भी चेक कर लेते हैं जो कि स्टार्टिंग का है, ये भी देख सकते हो गाइस बिल्कुल सही बता रहा है। अब एक कला पर एक लाल पर रख कर देख लेते हैं कहीं रनिंग और स्टार्टिंग आपस में कहीं शॉर्ट तो नहीं हुआ है। ये बिल्कुल शॉर्ट नहीं है, क्योंकि देख सकते हो एक कला पर एक लाल पर रख कर चेक कर लिए हैं, बिल्कुल नहीं है। अब मेन चीज़ जो चेक करना अभी बाकी है, मेन चीज़ सबसे मेन चीज़ जो कि अभी चेक नहीं किए है। पहले यहाँ पर बॉडी पर दोनों वायर रखते हैं, देख सकते हो कहीं भी ये बल्ब ग्लो करता है। अब एक वायर यहाँ पर लाल पर रखेंगे, चारों वायर में चेक कर लेना है, लेकिन जब अटैच है तो एक पर ही चेक करेंगे। ये देख सकते हो थोड़ा सा भी बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। एक कला पर रख कर चेक कर लेते हैं, थोड़ा सा भी बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। मतलब कहीं भी इसमें जो वाइंडिंग किए हैं कहीं भी वायर इस लोहों में टच नहीं हुआ है, जिसका कारण है बॉडी नहीं बता रहा है, बिल्कुल परफेक्ट है। अगर वायर कहीं भी कट उठ कर यहाँ पर लोहों में टच हो जाता तो यहाँ पर बॉडी बताता, यहाँ बॉडी नहीं बता रहा है, ये बिल्कुल परफेक्ट है। वीडियो बहुत बड़ा हो चुका है गाइज, नहीं तो इसको अभी हम फिटिंग करके आपको चेक करके भी दिखाते हैं कितना स्पीड है। एक सवाल तो आपके मन में जरूर रहा होगा गाइज, इसका प्राइस क्या पड़ गया बनाने में। तो जैसा गाइज आप देखे होंगे कॉइल का वेट टोटल एक सौ तीस ग्राम था। एल्युमिनियम कॉइल जो आता है छः सौ रुपया सात सौ रुपया ज़्यादा से ज़्यादा के जी आता है। उस हिसाब से अगर हम गुना भाग करें तो डेढ़ सौ रुपया में ये कंप्लीट हो जाता है, सारा चीज़ जोड़कर, पेपर, ये टेप, ये लूप, ये स्लिप, हर चीज़ जोड़कर डेढ़ सौ में यहाँ पर कंप्लीट तैयार हो जाता है कॉइल। I hope कि गाइस आज का वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा कुछ सीखने को मिला होगा। अगर थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिला तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके सपोर्ट करो एंड बेल आइकन को भी प्रेस करो ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसी तरह नेक्स्ट वीडियो लेकर नेक्स्ट दिन मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।